Welcome to WAP Institution, an international brand of software engineering education.
Hello students, ये c लैंग्वेज का चैप्टर 43 है। 42 में आपने structure के बारे में पढ़ा था। इस तरह से structure को बनाया था आपने पिछले वीडियो में। ये structure मेन फ़ंक्शन के अंदर है, ध्यान से देखिए। इसका मतलब ये हो गया कि ये जो structure होगा वो लोकल माना जाएगा। local structure वो होंगे जो किसी फ़ंक्शन के अंदर बनेंगे और वो उसी फ़ंक्शन के अंदर इस्तेमाल होंगे। जैसे अगला फ़ंक्शन अगर मैं आगे वेब के नाम से बनाता हूँ और फिर मैं यहाँ पे इस structure को यूज़ करना चाहता हूँ इन्फो वाला, तो यहाँ पे ये नहीं होगा। जैसे पर्सन के नाम से मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया और फिर यहाँ पे इसके ठीक पहले स्ट्रक्ट कीवर्ड के माध्यम से इन्फो डेटा टाइप को ऐसे डिक्लेयर करता हूँ, तो ये गलत है, ये काम नहीं करेगा, क्योंकि जो structure हमने बनाया वो मेन फ़ंक्शन की बॉडी में, इसका मतलब इसका उपयोग हम सिर्फ मेन फ़ंक्शन के अंदर ही कर पाएँगे। तो जो structure आप फ़ंक्शन के अंदर बनाओगे उसे local structure कहा जाएगा और वो उसी फ़ंक्शन के अंदर एक्सेसिबल होगा। लेकिन यही structure अगर आप बाहर बना दो मेन फ़ंक्शन से बाहर इस तरह से, तो अब ये global structure हो जाएगा। global structure का मतलब हो गया कि अब इस इन्फो वाले डेटा टाइप का इस्तेमाल किसी भी फ़ंक्शन में आप कर सकते हो, मेन फ़ंक्शन में भी आप कर सकते हो और वेब वाले फ़ंक्शन में भी आप कर सकते हो। देखिए ज़रा कैसे करेंगे। इस वेब वाले फ़ंक्शन के अंदर ही वेरिएबल प्रिपेयर कर लीजिए। जैसे मैंने पर्सन के नाम से वेरिएबल प्रिपेयर किया, प्रिंटफ का इस्तेमाल कीजिए ताकि आप यूजर को कोई मैसेज दे सको। Enter your name back slash N का इस्तेमाल कीजिए। जो नेम यूजर इनपुट करेगा उसे हमें इसके अंदर रखना है, पर्सन के अंदर जो नेम होगा उसमें, यानी कि ये वाला जो नेम आप देख रहे हो इसी में हमें नेम रखना है जो यूजर इनपुट करेगा उसे। तो परसेंटेज का इस्तेमाल कीजिए और फिर यहाँ डिफाइन कर दीजिए पर्सन डॉट नेम। आप एड्रेस ऑफ दे भी सकते हो, नहीं भी दे सकते हो। यहाँ पे मैंने इस तरह से डिफाइन कर दिया address of person dot name. तो नेम लेकर हमने नेम वाले मेंबर के अंदर रखा। अब इसके बाद यूजर को मैसेज दे दीजिए एंटर योर एज। तो जिस वेरिएबल में एज आपको रखना है उसका डेटा टाइप है इंट, इसलिए आप यहाँ पे परसेंट डी फॉर्मेट स्पेसिफायर का इस्तेमाल करो। फिर अगला मैसेज दे दीजिए यूजर को एंटर योर वेट। यहाँ पे इस्तेमाल कर लेंगे फॉर्मेट स्पेसिफायर एफ और वेरिएबल का नाम यहाँ पे डिफाइन कर दीजिए वेट। तो जो वेट वाला वेरिएबल है आपका उसका डेटा टाइप है फ्लोट, इसीलिए मैंने यहाँ पे परसेंट एफ का इस्तेमाल किया।
टेस्टिंग करने के लिए वापस प्रिंटफ का इस्तेमाल कीजिए और यहाँ राइट कीजिए your name is percent S. Percent S की जगह हमें नेम वाले वेरिएबल का इस्तेमाल करना है तो आप ऐसे डिफाइन कर दो, क्योंकि नेम को एक्सेस करेंगे तभी तो जो नेम इनपुट किया गया वो मिलेगा। बैक स्लैश एन का इस्तेमाल ज़रूर करेंगे ताकि हमें लाइन ब्रेक होकर रिजल्ट मिले। फिर अगला प्रिंटफ का इस्तेमाल कीजिए और डिफाइन कर दीजिए your age is percent D का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि जो एक्सेस करने वाले हम यहाँ पे एज उसका डेटा टाइप इंट है। इसके ठीक बाद अगला प्रिंटफ का इस्तेमाल कीजिए और यहाँ डिफाइन कर दीजिए your weight is percent F. तो वेट वाला जो वेरिएबल है आपका उसका डेटा टाइप है फ्लोट, इसलिए मैंने यहाँ पे फॉर्मेट स्पेसिफायर परसेंट एफ का इस्तेमाल किया। तो परसेंट एस की जगह नेम आएगा, परसेंट डी की जगह एज आएगा और परसेंट एफ की जगह वेट आएगा। लेकिन ये पूरी कोडिंग हमने फंक्शन के अंदर किया, वेब फंक्शन के अंदर। जब तक आप कॉल नहीं करोगे तब तक रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। तो मैंने वेब फंक्शन को मेन फंक्शन के अंदर ऐसे कॉल किया। रन करके टेस्ट कीजिए। मैंने नेम इनपुट किया, फिर एज इनपुट करता हूँ और फिर वेट इनपुट कर देता हूँ। देखिए रिजल्ट मिला। अब वापस अगर रन करना है तो कट करके हमें फिर से रन करना पड़ेगा। मैं चाहता हूँ प्रोग्राम ऑटोमेटिक वापस स्टार्ट हो जाए, तो इसके लिए आपको व्हाइल लूप पढ़ाया गया था, याद होगा आपको। व्हाइल लूप का इस्तेमाल कीजिए। यहाँ पे मैंने आई नाम का एक वेरिएबल डिक्लेयर किया। मैं चेक करता हूँ यहाँ पे कि क्या आई का वैल्यू वन के बराबर है। अगर आई का वैल्यू वन के बराबर होगा तो वैप नाम का फंक्शन कॉल हो जाएगा। तो ये फंक्शन हमेशा कॉल होगा क्योंकि हमेशा आई का वैल्यू वन के इक्वल होगा। तो ऐसा करने से आपका प्रोग्राम इनफाइनाइट टाइम चलेगा, यानी कि एक बार रिजल्ट आ गया तो फिर से वापस स्टार्ट हो जाएगा आपका प्रोग्राम। रन करके टेस्ट कीजिए। मैंने नेम इनपुट किया, फिर इसके बाद एज इनपुट करता हूँ, फिर इसके बाद वेट इनपुट करता हूँ। देखिए रिजल्ट आया और फिर से मांगा गया यहाँ पे एंटर योर नेम, फिर से एज मांगा जाएगा, फिर से वेट मांगा जाएगा। यानी ये प्रोग्राम कभी नहीं ख़त्म होगा, जब जब रिजल्ट आएगा तब तब वापस स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो समझ में आया तो लाइक ज़रूर कीजिए और WAP Institute की ऑफिशियल वेबसाइट पे ज़रूर विजिट कीजिए। ऑनलाइन क्लासेस के बारे में अत्यधिक जानकारी के लिए हमारे सेल्स टीम को कॉल कीजिए। WAP Institute की वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।